कुछ छोटे छोटे टिप्स एंड हैक्स के थ्रू काम करने का मज़ा हम सभी को आता है, क्योंकि इससे कि काम हो जाता है आधा। तो आज मैं ऐसे ही कुछ छोटे छोटे यूज़फुल टिप्स एंड हैक्स लेके आ चुकी हूँ जो बहुत ही काम आएगा। Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का मेरा पहला टिप बहुत यूज़फुल है। कई बार ऐसा होता है, चाहे वो धोखे से हो या तो फिर गलती से, ज़्यादा अगर सब्जी में हल्दी डल जाए तो सब्जी का कलर जो है ना बेकार हो जाता है। और अगर सब्जी का कलर अच्छे से नहीं होता है ना तो कोई भी वो सब्जी नहीं खाएगा, नहीं छुएगा। तो इसके लिए क्या उपाय किया जाए ताकि सब्जी का कलर बैलेंस हो जाए, जो ज़्यादा हल्दी हमने डाल दिए थे ना वो कम हो जाए। इसके लिए एक छोटा सा जुगाड़, छोटा सा उपाय है। आप ले लीजिए करछी और करछी को दूसरे साइड गैस में अच्छे से गर्म कर लीजिए, ठीक है। एक बार आजमा के ज़रूर देखना, ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। अब गरम करछी को हम क्या करेंगे, देखिए करछी को पहले अच्छे से गरम कर लीजिएगा। तो गरम करछी को इस तरह इस तरह से सब्जी में आप पहले डाल दीजिए, उसके बाद सब्जी में इस तरह से चला दीजिए। ऐसा करने से होगा ये, गरम स्टील सब्जी का एक्स्ट्रा कलर को बहुत ही आसानी से सोक कर लेगा और जिस वजह से सब्जी का कलर जो है बैलेंस हो जाएगा, यानी कि बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। I hope tip अच्छी लगी है। एटलीस्ट सुबह शाम घर में चाय तो बनती ही बनती है, तो चाय को जब हम छानते हैं तो आप देख ही सकते हैं इस तरह से चाय इधर उधर गिरने लगता है, जिस वजह से किचन प्लेटफॉर्म गंदा होने लगता है। तो इसके लिए भी एक छोटा सा उपाय, जब भी हम चाय को छानेंगे पहले एक किचन टॉवल बिछा देंगे, उसके ऊपर कप को रखेंगे, फिर हम चाय को छानेंगे। आप देख ही सकते हैं चाय इधर उधर गिरा है, लेकिन किचन प्लेटफॉर्म गंदा नहीं होगा, क्योंकि टॉवल जो है ना वो चाय को सोक कर लेगा। तो ये वाली टिप भी बहुत यूज़फुल है, ज़रूर से आजमाना। मेरी अगली टिप है इस तरीके का मैनुअल चॉपर को लेके, जो बहुत यूज़फुल है, इसीलिए लगभग हम सभी लोग इस चॉपर का यूज़ करते हैं। चाहे हम सब्जी इसमें चॉप करें या प्याज या अदरक लहसुन, सभी चीज़ को ना इसमें आराम से हम चॉप कर सकते हैं। लेकिन होता क्या है, जो भी चीज़ इसमें हम चॉप करते हैं तो लीड में देखिए इस तरह से वो सब्जी वगैरह इसमें लग जाती है, तो ये गंदा हो जाता है, जिस वजह से इसको हम धोते हैं। तो इसको बार-बार धोने के कारण ये जो थ्रेड इसमें इसके साथ जो अटैच किया हुआ है, जिसके हेल्प से हम इसको चॉप करते हैं, और जो सेंटर वाली पार्ट है यहीं से इसमें पानी घुस जाता है, जिस वजह से ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है। इसको बार-बार ना वॉश नहीं करना है। लेकिन अगर इस तरह से सब्जी लीड में लगेगा तो हमें वॉश करना ही पड़ेगा। तो इसके लिए एक छोटा सा जुगाड़ हमने निकाले हैं। इसके लिए हमने ले लिए हैं एक पॉली बैग, और पॉली बैग को लेके ना इसका एक प्रोटेक्टर बनाएंगे, लीड का प्रोटेक्टर बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को ध्यान से देखिए। इस तरह से आप ना पॉली बैग को पहले अच्छे से काट लीजिए। अब हम क्या करेंगे, कटी हुई पॉलीथीन को लीड के साथ इस तरह से अटैच कर देंगे, यानी कि फिक्स कर देंगे।
देखिए बहुत ही आसानी से इस तरह से हमने डाल दिए हैं। तो बस साइड साइड थोड़ा एक्स्ट्रा पॉलीथीन था उसको हमने काट लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं लीड को बंद करती हूँ और लीड को बंद करके मैं प्याज चॉप करके आपको दिखाती हूँ कि ये प्रोटेक्टर यूज़ में आता है कि नहीं। तो बस प्याज को हमने चॉप तो कर लिए, अभी लीड को मैं खोल के दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, लीड को हमने खोल लिए हैं। अभी पॉलीथीन को हम उठाएंगे तो देखिए इस तरह से जितने भी प्याज जो लगा है ना वो पॉलीथीन में लगा है। लीड एकदम साफ है, इसको धोने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से जब भी आप सब्जी या जो भी चॉप करें तो बस इस पॉलीथीन को लगा लीजिए और चॉप कर लीजिए। इससे कि लीड गंदा नहीं होगा और लीड को धोने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, जिससे कि आपका चॉपर लॉन्ग टाइम तक चलेगा। I hope tip अच्छी लगी है। और मेरी अगली टिप में मैं एक यूज़फुल सॉल्यूशन बनाऊंगी जो बहुत ही काम आएगा। तो इसके लिए हमें चाहिए शैम्पू। तो यहाँ पे हमने ना पाउच वाला शैम्पू लिया है, आप चाहे तो बोतल वाला शैम्पू भी ले सकते हैं। और दो पाउच शैम्पू से ही मैं ये सॉल्यूशन को बनाऊंगी। तो इसके लिए हमने फ्राइंग पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है और उसके बाद शैम्पू को हम इस तरह से पैन में डाल देंगे। गैस लेकिन अभी भी चालू है, फ्लेम को हमें लो रखना है। और इस तरह से शैम्पू को डालने के बाद आप देख ही सकते हैं इसमें से बबल आना शुरू हो चुका है, क्योंकि फ्राइंग पैन जो है ना वो गर्म है इस वजह से। और अब हम क्या करेंगे, शैम्पू को ना चला लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से चलाते हुए इसको हम थोड़ा सा पका लेंगे जब तक ये मेल्ट ना हो जाए। तो देखिए अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है, कलर भी थोड़ा-थोड़ा चेंज हो चुका है। अब हमने इसमें ऐड किए हैं शक्कर, एक चम्मच शक्कर इसमें ऐड कर दिए हैं। अब तो खूब चलाना है क्योंकि शक्कर ऐड किया है ना तो ये तले में लग जाएगा, तो इसीलिए अच्छे से चलाते हुए इसको थोड़ा और पका लेना है ताकि शक्कर अच्छे से मेल्ट हो जाए। और जब तक शक्कर ना मेल्ट हो जाए तब तक इसे हमें चलाना होगा। तो देखिए शक्कर मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा। बेकिंग सोडा हम थोड़ा सा ही डालेंगे और बेकिंग सोडा डालने के बाद आप देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, देखिए कैसा झाग बन रहा है, खूब झाग बनेगा इस तरह से। और बेकिंग सोडा डालने के बाद ना इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा नहीं चलाना है, गैस को तुरंत बंद कर देना है, जस्ट मिक्स कर लेना है। तो गैस को हमने बंद कर दिए हैं। और अब हमने ले लिए हैं एक फॉइल पेपर और सॉल्यूशन को इस फॉइल पेपर में हम डाल देंगे और इसको जमने के लिए हम रखेंगे फ्रिज में या फ्रीज़र में, मतलब नॉर्मल फ्रिज में या तो फिर फ्रीज़र में आप रख सकते हैं। बस हम रख देंगे, आधा से एक घंटा के लिए हम रखेंगे तो ना ये अच्छी तरीके से जम जाएगा। बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, इसका यूज़ मैं बाद में बताती हूँ। तो चलिए मैं इसको ना फ्रिज में रख के आती हूँ।
और जो कढ़ाई में लगी हुई थी ना, तो एक्स्ट्रा जो लगी हुई थी उसको मैंने खरोच के निकाल लिया है और इस तरह से हाथों में हम इसको लगा रहे हैं, ठीक है। तो इससे ना बहुत अच्छा ग्लो आएगा हाथ में, आ, मतलब मैनिक्योर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा अगर आप इस तरह से करते हो तो, ठीक है। तो देखिए हमने हाथ को धो लिए हैं और देख सकते हैं हाथ में कितना अच्छा ग्लो भी आया है और हाथ ना बहुत ही सॉफ्ट भी हो चुका था। मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये सॉल्यूशन। और इसको हमने अभी फ्रिज से निकाल लिए हैं और चलिए इसका यूज़ बताती हूँ। इसका यूज़ हम लेंगे टॉयलेट में। सभी के घर में टॉयलेट तो होता ही है और टॉयलेट में जब गंदगी जम जाती है तो हम फ्लैश मारते हैं, जितने भी फ्लैश मारे लेकिन वो गंदगी जाती नहीं है। तो ये सॉल्यूशन बहुत काम आएगा आपको, बस फ्लैश वाली टैंक में इस तरह से इसको डाल के रखना है और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिएगा मिक्स होने के लिए और फिर उसके बाद आप फ्लैश चला लीजिएगा। और जब भी आप फ्लैश चलाएंगे तो आप देखेंगे जो गंदगी है ना वो रिमूव हो जाएगा, साथ ही में आपको बहुत अच्छा खुशबू भी मिलेगा। तो कैसी लगी ये आइडिया ज़रूर बताना। तो इसी के साथ मैं आज का वीडियो यहीं पे एंड कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया है और हेल्पफुल भी लगा है। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.